दोस्तों आज बात करेंगे ऐसे टॉप थ्री कैमरास की जो आपकी videography को, आपकी सिनेमैटिक वीडियोस को या आपकी फ़िल्म मेकिंग को बिल्कुल नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हैं। कौन से ऐसे वो तीन कैमरास हैं? तो आज दोस्तों मैं आया हूँ रिलायबल फोटो स्टोर में। पहले भी मैं आ चुका हूँ काफ़ी बार और आप हर्षित को तो जानते होंगे, हर्षित के साथ मैंने पहले भी कुछ वीडियोस बनाए थे कैमरास को लेके। तो आज हर्षित से बात करेंगे। आज हर्षित के पास मैं आया था और इसी टॉपिक पे हम बात कर रहे थे। तो हर्षित ने आज जो है तीन कैमरास हमको सजेस्ट किए हैं। तो हर्षित से हम आगे की बात करें उसके पहले दोस्तों मैं आपसे सिर्फ ये गुजारिश करना चाहूंगा, welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena, let's get started. तो हर्षित, जैसा कि आप जानते हो आजकल बहुत सारा जो है वीडियो का ट्रेंड बढ़ गया है। काफ़ी सारे लोग जितनी photography कर रहे हैं आज उतनी ही videography, फिल्म मेकिंग कर रहे हैं। तो हर्षित, आपसे तो मेरी बात अभी आज हुई थी, बट आज हमारे दर्शकों को आप बताइए कौन से ऐसे तीन कैमराज हैं जो आज आपने यहाँ रखे हैं जो एक टॉप लेवल की जिसपे आप एक फिल्म मेकिंग या कह सकते हैं सिनेमैटिक वीडियोस या अपनी videography कर सकते हैं। तो शुरुआत कहाँ से करेंगे आज?
जी sir, as you rightly said sir, आज सिनेमा या वीडियो जो है वो सेगमेंट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते जा रहा है। आज हम बिलबोर्ड्स भी देख रहे हैं तो uh, जैसे फ़ोटो बिलबोर्ड्स थे वैसे अगर आज एयरपोर्ट की तरफ जाओ तो आप देखोगे कि सिनेमा और वीडियो सेंट्रिक बिलबोर्ड्स बन रहे हैं।
Right, yes yes, एवरीवेयर is videos nowadays, सब जगह वीडियोस ही आप देखते हो।
तो आज के टाइम में कैमरा कंपनीज को अपने कैमरास को फीचर रिच रखना, वीडियो सेंट्रिक बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। तो आज मैं आपके लिए तीन कैमराज ले आया हूँ आपके व्यूअर्स के लिए। सो टू बिगिन विथ, पहला कैमरा जो है वो है कैनन का R six mark two, ठीक है।
ओके
uh, ये एक 26 मेगापिक्सल का फुल फ्रेम कैमरा है। uh, इसके अंदर sensor shift five axis stabilization दिया गया है।
ओके,
एंड uh, एक इसकी खूबी जो मुझे अच्छी लग रही है जो बाकी कैमराज में नहीं है हमारे, एक कर्टन दिया गया है यहाँ पे जो आपके सेंसर को कवर कर देता है।
हाँ ये बिल्कुल right, that's a great feature. हाँ, because outdoor में बहुत डस्ट जाती है लेंस चेंज करते वक्त कई बार।
That's a very very good feature. तो ना डस्ट जाता है। So so this is one good feature that is been given over here.
हाँ,
अच्छा, वीडियो की बात करें तो ये four two two ten bit video recording कर सकता है।
ओके
फोर के सिक्सटी एफ पी एस का वीडियो रिकॉर्डिंग कैपेबिलिटी है। एक्सटर्नली uh, अगर बात करें तो four two two ten bit ही कर पाता है ये, बट एक एडिशनल एडवांटेज ये हो जाता है कि रॉ में शूट कर पाएंगे आप अगर इसको एक्सटर्नली शूट करो तो।
ओके, तो इसमें आप रॉ फुटेज भी पूरी अच्छे से शूट कर सकते हैं एंड बाद में उसको आप अच्छे से अपना कलर ग्रेड कर पाएंगे।
एग्जैक्टली exactly
Because some people they believe कि यार हमको एकदम एक्सट्रीमली एकदम जो बोलते हैं हाई हाई एंड क्वालिटी चाहिए, तो वहाँ पे आप रॉ फुटेज पे शूट कर सकते हैं।
right sir, absolutely
और जो लोग H D M I output use नहीं करना चाह रहे तो यहाँ पर आपको फोर के सिक्सटी internally मिल रहा है, इंटरनली मिल रहा है, उसके लिए आपको कोई एच डी एम आउटपुट की जरूरत नहीं है।
in internally मिल रहा है आपको। Absolutely not,
Okay, so that's a great feature for film makers यार।
right.
ओके।
बिसाइड्स दैट अगर बात करें तो इसके अंदर dual S D card slots दिए गए हैं आपको। uh, तो इसके अंदर आप मैक्सिमम जो कार्ड्स लगा सकते हो वो वी नाइन्टी के कार्ड्स लगा सकते हो फिलहाल जो मार्केट में अवेलेबल है, जिसके अंदर आपको three hundred M B P S की रीड एंड राइट स्पीड मिलेंगी, जो four K sixty F P S record करने के लिए काफ़ी हो जाती है।
ओके, अब इसके साथ में जो इसके अलावा और क्या फीचर्स है, फिर मैं आगे का सवाल करता हूँ आपसे।
uh, सर इसके अलावा आपको इसके अंदर सी लॉग मिल जाता है। आप सी लॉग वन टू थ्री तक आप uh, इसमें ऑप्शन मिल जाते हैं, तो आप उसको फिर कलर ग्रेडिंग में अगेन आपको यूज़ हो जाता है उसका।
ओके, और किस तरह के आप वीडियोग्राफर्स को, फिल्म मेकर्स को, या जो लोग अलग अलग तरह के videography या जो डिजिटल कंटेंट बना रहे हैं आजकल, जैसे हम लोग यूट्यूब पे वीडियोस बनाते हैं, तो किस तरह की कैटेगरी को आप इसको टारगेट करना चाहेंगे?
राइट जी जी। Anyone who is starting off with video, जैसे कि वेडिंग फिल्मर्स हो गए uh, या अमेच्योर सिनेमाटोग्राफर्स, उनके लिए ये परफेक्ट पिक है शुरू करने के लिए, या यूट्यूब भी फॉर दैट मैटर अगर आप कर रहे हो तो यूट्यूब के लिए भी काफ़ी अच्छी पिक है।
ओके ओके ओके, जैसे काफ़ी सारे लोग व्लॉगिंग करते हैं, तो व्लॉगिंग में भी काम करेगा अच्छे से।
जी जी, व्लॉगिंग में भी कर सकते हो। इसके अंदर स्विवल स्क्रीन दी गई है, तो you can do good vlogging with this camera also.
Okay and and some people जो मैंने देखा आजकल बहुत सारे यंगस्टर्स हैं जो शॉर्ट फिल्म्स बना रहे हैं आजकल, तो वहाँ पर भी इसका यूसेज है,
Ji yes, like I said, amateur film makers, short films अगर बना रहे हो आप तो शुरुआत इससे कर सकते हो, but we have better options for you. तो
म्यूजिक एल्बम्स वगैरह वो सब चीज़ें।
I will I will I will switch to that.
अच्छा, उसके लिए और अभी और, और, okay okay okay.
Yes, we'll we'll go to the next model for that.
और किस प्राइस के अंदर आज की डेट में ये मिल रहा है?
ये जो है बॉडी ओनली आपको टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड तक मिल जाएगा।
2 लाख, ये स्ट्रीट प्राइस है आज की डेट में पूरा।
जी, आज की डेट का प्राइस।
ओके, अब एक सबसे बड़ा सवाल आता है जो मैं हमेशा अपने कमेंट्स में पढ़ता हूँ, वो ये एक तो कार्ड्स, राइट कार्ड्स कौन से इसके लिए रहेंगे?
जी
जैसे आपने बताया वी नाइनटी है, बट इसके ऊपर भी कार्ड्स आते हैं जो एस डी कार्ड हम यूज़ करते हैं।
राइट। uh, नहीं तो देर वाज, इसीलिए मैंने कार्ड स्लॉट्स के बारे में बात की।
आ,
ये जो मॉडल है इसके अंदर हमें एस डी कार्ड्स मिल रहे हैं, बट इसके आगे के जो मॉडल्स हैं उसके अंदर सी एफ एक्सप्रेस के कार्ड रीड कर सकते हैं, तो उसके अंदर इसमें नहीं लग पाएंगे।
हाँ, तो इसमें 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 नहीं लगेंगे वो कार्ड?
तो इसके अंदर एक लिमिटेशन आ जाता है जिसके अंदर हम रीड और राइट कर पाते हैं।
अच्छा,
तो जो सी एफ एक्सप्रेस कार्ड्स रहते हैं उसके अंदर सेवन हंड्रेड एंड अबव की रीड एंड राइट स्पीड्स मिलती है हमें, जहाँ पे यहाँ पे थ्री हंड्रेड पे लिमिट हो जाता है, थ्री हंड्रेड एम बी पी एस तक ही कर पाते हैं।
ओके ओके,
तो शायद इसीलिए हम इसके अंदर फोर के सिक्सटी के ऊपर नहीं देख पा रहे स्पीड। अगर ये फोर के वन ट्वेंटी होता तो इसके अंदर C F express card slot भी होता।
हाँ। अच्छा, एक सवाल और, जैसे फोर के सिक्सटी पी आप बोल रहे हैं इसके अंदर, तो ये क्रॉप फैक्टर के साथ में है या आपको फुल पूरा फुटेज देगा?
जी सर, इसके अंदर क्रॉप फैक्टर आता है, यस, एंड uh, ये फुल एच डी में अगर आप रिकॉर्ड करोगे तो इसको वन ट्वेंटी मिलेगा।
हाँ,
फुल एच डी में क्रॉप नहीं होगा, बट फोर के सिक्सटी पे डेफिनेटली क्रॉप होगा।
ओके ओके। तो और एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वो होती है लेंसेज।
जी
तो कौन से लेंसेज आप, बिकॉज यहाँ आज की वीडियो में बात करें सिर्फ videography को लेके या फिल्म मेकिंग को लेके, तो कौन से लेंसेज आप सजेस्ट करना चाहोगे इसके लिए?
जी। नेटिव लेंस की बात करें तो इनके खुद के लेंसेज है, सारे ऑटो फोकस लेंसेज मिल जाएंगे आपको, बट सिनेमा की बात करें या वीडियो की बात करें इतना मैंडेटरी नहीं होता है, आप मैनुअल पे भी शूट कर पाते हैं, but manual native R F mount के लेंसेज आज के टाइम में कहीं नहीं मिलते बिसाइड्स कैनन।
ओके
अगर इसकी बात करें, अगर इसमें अगर आपको लेंसेज लगाने हैं तो आप एक अडाप्टर यूज़ कर सकते हो जो अप्रॉक्सीमेटली बारह हज़ार का आता है। आप अडाप्टर लगा के जो है आप फिर ई माउंट की ई एफ माउंट की लेंसेज लगा सकते हो।
Okay
फिर आपको अवेलेबिलिटी हो जाती है सैमसंग में, फिर अवेलेबिलिटी हो जाती है सिग्मा में।
okay ओके.
आप ये सारी लेंसेज इस पर लगा के वीडियो शूटिंग करते
So so in short like अगर आपको आर एफ सीरीज के लेंसेज महंगे पड़ रहे हैं या आपको अवेलेबल नहीं है तो फिर एक adapter is the only option.
हैं। जी। right.
But वहाँ पर जब आप ऑटो फोकस करते हो तो ऑटो फोकस क्या उतना ही इफेक्टिव है, वर्क करता है ठीक से, या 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 जो कई बार कर कर की साउंड आती है, जैसे मैंने कई बार देखा था, एक बार निकॉन निकॉन में लगा के जेड सिक्स सेवन में बहुत पहले मैंने लगाया था, तो मेरा एटी फाइव एम लगा के देखा था तो वो, वो कुछ कर कर का साउंड आता था उसमें।
नहीं, थोड़ा थोड़ा बहुत यस राइट, तो ये जो है वो फोकस हंट कर रहा है, तो फोकस हंटिंग का इशू आएगा ही आएगा।
हाँ हाँ हाँ, वो मोटर का जो हाँ हाँ ओके
आ, दूसरा फोकस मिस होने का चांसेस होता है अडाप्टर लगाओ तो। But like I again said के अगर आप कैनन के प्रीवियस मॉडल से इसमें आ रहे हैं एंड अडाप्टर ले रहे हैं तो आपके लेंसेज यूटिलाइज हो जाएंगे, ये एक आपके लिए एडवांटेज हो जाएगा।
ओके
बट अडाप्टर लगाने से अगर आप ऑटो फोकस यूज़ कर रहे हो तो वो इशू परसिस्ट करने ही वाला है सर। बट उसके पर्क्स भी है ना, मतलब आज किसी को डिस्कार्ड करने की ज़रूरत नहीं अपनी लेंसेज, तो ये एक प्लस पॉइंट हो जाता जी जी जी।
ओके हाँ हाँ, सो मतलब there is solution for every problem like ठीक है, अगर वो है तो आप लगाइए adapter.
Right sir
E F lenses थोड़े प्राइसिंग में भी चीप है and the results are almost same.
जी, Fantastic
Okay, तो उसके बाद चलते हैं हम अपने दूसरे कैमरा की तरफ। ये कौन सा कैमरा है?
सर। ये है फूजी का X H two S.
Okay
तो ये जो कैमरा है ये फोर के वन ट्वेंटी रिकॉर्ड करने की कैपेबिलिटी रखता है।
ओके
आ, ये एक 26 मेगापिक्सल का सेंसर है इसका एंड ये A P S C sensor है।
okay okay
बट इसका एक एडवांटेज ये है, जब फोर के वन ट्वेंटी की बात कर रहे हैं तो इसके अंदर क्रॉप फैक्टर जीरो है, इसमें बिल्कुल भी क्रॉप नहीं होता है।
okay, so you are getting like पूरा डी सी आई पे आप फोर के वन ट्वेंटी पूरा शूट कर सकते हैं।
आ, इसके अलावा ये फोर के वन ये four two two ten bit recording करता है इंटरनली, एंड एक्सटर्नली अगर बात करूँ तो four K four K sixty F P S पे four two two twelve bit Apple ProRes record कर पाता है।
हाँ हाँ ओके okay, so this is very good. Like अगर आप अगर इसके फीचर्स कोडेक्स अगर आप देखें तो बहुत स्ट्रांग है।
Yes, absolutely right sir.
सो फूजी फिल्म दोस्तों अगर आपने ट्राई नहीं किया है तो आप ज़रूर फूजी फिल्म के कैमरास को ट्राई करिए, चाहे photography हो या फिल्म मेकिंग के लिए। आ, एक रीज़न जो हमेशा मैं बोलता हूँ, the colour science is amazing and काफ़ी लाइट वेट है।
Colour science is brilliant, brilliant.
सो, क्या प्राइस के अंदर अभी आ रहा है ये हर्षित?
ये आपको two lakh twenty two thousand का जाएगा ये, just the body, आज की डेट की प्राइस है।
That is the street आज की आज की डेट के अंदर पूरा। और इसके अंदर क्या क्या ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं, जैसे इसमें dual SD card slot है या इसके अंदर?
हाँ नहीं, तो इसमें एक C F express type A card slot दिया गया है, type B card sorry, and एक एस डी कार्ड का स्लॉट दिया गया है आपको इसके अंदर, and that's about it.
हाँ okay okay
ये इसका सेंसर है, A P S C sensor
okay. So एक चीज़ है, अच्छा ये भी पूरा आपको four two two ten bit आपको सारा इंटरनली आप शूट कर पाओगे up to four K sixty, four K one twenty, one twenty.
ji. Four K one twenty कर पाओगे एंड फुल एच डी में uh, आप इसको टू फोर्टी तक ले जा सकते हैं।
Okay ओके, तो इसके साथ लेंसेज का क्या ऑप्शन है अभी?
इसमें बहुत सारे लेंसेज के ऑप्शन है। आप फूजी के नेटिव लेंस जा सकते हो, आ, कोई अडाप्टर लगाने की ज़रूरत नहीं है। सैमसंग के लेंसेज मिल जाते हैं, सिग्मा के लेंसेज मिल जाते हैं, टैमरॉन के लेंसेज मिल जाते हैं।
हाँ।
तो आप कोई भी लेंस उठा के, इनफैक्ट उसके अलावा T T artisan and seven artisan के भी मैनुअल लेंसेज आते हैं जो काफ़ी काफ़ी ईजी ऑन पॉकेट है।
हाँ, हाँ।
They start from as low as seven thousand rupees and वो बीस हज़ार तक जाते हैं।
Okay. And how is the optical performance of those lenses like?
Fantastic, fantastic manual lenses है but very good for cinema.
हाँ। Okay, तो मतलब कम प्राइस में भी आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं।
Yes yes
ओके, सो दोस्तों ये मुझे कैमरा बहुत अच्छा लगा जहाँ तक सवाल है वीडियो कोडेक्स का, और ये एक मेरे ख्याल से पूरा एक डेडिकेटेड वीडियो कैमरा भी हम इसे बोल सकते हैं।
बोल सकते हैं,
ओके, अपार्ट फ्रॉम दैट इसमें आप photography भी कर सकते हो because it has 20।
कर सकते हो। हाइब्रिड कैमराज है, R six mark two भी हाइब्रिड कैमरा था, ये भी हाइब्रिड कैमरा है, बट uh, ये वीडियो सेंट्रिक ज़्यादा है।
हाँ। ओके, हाँ नहीं आज का हमने रखा ही वीडियो का है क्योंकि ये मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ इसका वीडियो।
जी जी।
सो, क्योंकि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर हम लोग फिल्म मेकिंग करना चाह रहे हैं, वीडियो शूट करना चाह रहे हैं, चाहे वेडिंग फिल्म्स हो, प्री वेडिंग शूट्स हो या अलग अलग तरह के म्यूजिक एल्बम्स हैं, तो कौन से कैमराज हैं? तो मैंने सोचा है थोड़ा सा हम हाई एंड पे ही चलते हैं जहाँ पे आपको बेस्ट क्वालिटी मिल रही है। तो 2023 में आई थिंक ये दो ऑप्शन एक, दो अच्छे रहेंगे ऑप्शन।
एब्सोल्युटली बेस्ट, बहुत प्यारा।
उसके बाद बात करते हैं ये क्या है, ये मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है, व्हाट इज दैट, ये कौन सा मॉडल है?
यस सर। सो ये सोनी का एफ एक्स थ्री है। आ, इसकी खूबी ये है कि ये एब्सोल्यूट एंड एब्सोल्यूट प्रोफेशनल्स के लिए केटर किया गया है।
ओके,
सो, अगर कोई फिल्म मेकिंग का बहुत शौकीन है एंड वो डीपली और डीपली जाना चाह रहे हैं तो ये उनको केटर किया गया है।
राइट, मतलब जो लोग एक डेढ़ लाख कैमरा से हाथ साफ कर चुके हैं अपना 2-3 साल, and now they are more serious about film making, and जहाँ पे उनको एक कोई कॉम्प्रोमाइज ही नहीं चाहिए।
Right
So this is a proper cinema line camera, right?
right sir, absolutely right sir.
So this is the model is Sony F X three.
F X three है, ठीक है। तो तो सबसे पहले तो मैं बात करूंगा इसके साथ क्या-क्या आता है।
क्या फीचर्स हैं यार इसके बताओ थोड़ा। हाँ,
इसके साथ एक बैटरी आएगी डेफिनेटली, एंड एक ये बहुत प्यारा सा हैंडल आएगा आपको, ठीक है। तो ये जो हैंडल है ये इसके ऊपर ऐसे लग जाता है।
ये क्या है, मतलब हैंडल के ऊपर क्या लगा हुआ है इसके, what is that?
सो, इसके अंदर ऑडियो के पोर्ट्स दिए गए हमें।
हाँ, ओके,
तो ये जो ऑडियो के पोर्ट्स है इसके अंदर तीन चैनल दी गई है, जिसके अंदर दो एक्सएलआर के पोर्ट दिए गए हैं एंड एक ईपी का पोर्ट दिया गया है। ईपी is nothing,
हाँ मैं एक बार सामने से दिखा देता हूँ, पोर्ट्स हैं, कैमरा पे नजर नहीं आएंगे, ये सारे पोर्ट्स हैं।
जी यहाँ पे, यहाँ पे सर, ये तरफ पोर्ट्स दिए गए हैं।
अच्छा, ओ सॉरी, ओके, हाँ यहाँ पर सारे पोर्ट्स हैं।
तो ये ईपी का पोर्ट है एंड आपको दो एक्सएलआर के पोर्ट्स मिल रहे हैं एंड आप हर जो माइक का इनपुट है उसका गेन और सब यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो आप इंडिविजुअली।
तो ये साथ में ही आता है या ये ऑप्शनल है?
यस, नहीं नहीं, ये साथ में सप्लाइड है एक्सेसरी एंड ये एक टॉप हैंडल की तरह भी काम करता है।
ओके,
तो आप लो एंगल शॉट्स वगैरह बहुत इजीली ले सकते हो।
ओके,
नेसेसरी uh, नहीं है इसके लिए कोई केज वगैरह लेना, बट पीपल फिर भी खरीदते हैं लोग। बट
और इसकी वीडियो कोडेक्स क्या है हर्षित?
ओके तो इसके वीडियो कोडेक्स की बात करें तो uh, ये four two two ten bit recording करता है इंटरनली एंड एक्सटर्नली ये four two two sixteen bit तक एक्सटर्नली रिकॉर्ड कर सकता है raw by H D M I yes sir
हाँ। Okay okay and that is up to 4K 120 और okay
four K one twenty F P S full H D and crop factor applicable है इसमें भी अराउंड टेन परसेंट का क्रॉप फैक्टर एप्लीकेबल है इसमें।
okay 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 but this is a full frame camera हाँ so very good for और क्या मेगापिक्सल्स हैं?
Full frame camera again yes sir ये 12 मेगापिक्सल का कैमरा है तो एक और चीज़ अगर नोटिस करोगे तो इसमें व्यू फाइंडर नहीं दिया गया है तो this is absolutely not for photographers तो this is a pure cinema camera
हाँ हाँ मैं भी वही बोलने वाला था। हाँ राइट क्योंकि अभी जो आप वीडियो शूट कर रहे हैं वो Sony A7S III पे उसमें बहुत ही अच्छा जो है EVF है 9.4 मिलियन डॉट्स का।
जी जी जी। I think दोनों में यही फ़र्क है।
That is missing that is missing in this camera but यहाँ पर मैंने एक चीज़ अभी नोट की जब आप दिखा रहे थे बॉडी ये ये क्या फीचर ये क्या इंटरनल फ़ैन के लिए है ये क्या है?
Right sir
What is that हाँ।
okay so फ़ैन की बात करें तो ये एक इंटरनल फ़ैन दिया गया है तो जब आप हाई फ्रेम रेट पे रिकॉर्ड कर रहे हो तो कैमरा बहुत ओवरहीट हो जाता है तो इसके अंदर ये फ़ैन दिया गया है।
हाँ। हाँ। ओवरहीट नहीं होगा। हाँ। ओके।
इसकी बाकी कैमरास की भी अगर बात करें तो इसके अंदर कोई फ़ैन की सिस्टम नहीं दी गई है। X-H2S की बात करें तो इसके अंदर एक एक्सटर्नल फ़ैन खरीद सकते हैं आप अलग से, जो एक सप्लाई मतलब सप्लाइड तो नहीं है बट एक फाइव फाइव थाउज़ेंड के आसपास एक एक्सटर्नल फ़ैन आता है जो इसको कूलिंग कर सकता है।
ओके। हाँ हाँ बट it's optional हाँ हाँ। ओके अच्छा एक जब बात ओवर हीटिंग की हो रही है तो अभी तक हम इस पे बात करें बट इन ओवरऑल इसमें किसी में ओवर हीटिंग का इशू है अभी तक या?
राइट सर आज के टाइम में एक फीचर रिच कैमरा अगर है तो वो ओवरहीट होना ही होना है।
हाँ। हाँ नहीं जैसे heating is normal but over heating मतलब चलते चलते बंद हो जाना।
There is right नहीं, अभी फ़िलहाल with the new software latest this thing अभी कोई किसी में प्रॉब्लम नहीं है।
क्योंकि ये बहुत बड़ा कंसर्न होता है बहुत सारे वीडियोग्राफर्स का फ़िल्म मेकर्स का कि भाई मैं इतना पैसा डाल रहा हूँ।
राइट
कैनन के कुछ इनिशियल मॉडल्स में आर सिक्स में मेरे ख्याल से शुरू में था इशू और आर फाइव में भी था।
राइट जो अभी नए वेरिएंट्स में सॉल्व कर दिया गया है।
हाँ हाँ फिर शायद वो फर्मवेयर अपग्रेड हुआ है बट शुरू में था।
फर्म ग्रेड क्या मॉडल ही अपग्रेड हो गया सर are six mark two आ गया अभी तो।
हाँ ये तो मॉडल ही अपग्रेड हो गया ठीक है हाँ। सो अभी तक ऐसा कोई रिपोर्ट है या ओके
नहीं सर नहीं सर आपकी सारे कैमराज जो है उनकी कूलिंग सिस्टम बहुत ही ज़्यादा एडवांस हो चुकी है। बहुत ही वेल मेंटेन्ड कूलिंग सिस्टम्स है। हाँ अपने इंडियन ह्यूमिडिटी और हीट के हिसाब से थोड़ा गर्म और हो जाता है, हाथ में लगता है बट वो आपका हाथ ही इतना गर्म हो जाएगा आप खुद ही बंद कर दोगे।
ओके ओके सो हम आते हैं वापस एफ एक्स थ्री पे और क्या फीचर्स इसके अंदर हैं जो एक फ़िल्म मेकर को हेल्प करेंगे अच्छी एक फ़िल्म मेकिंग के लिए?
कैमरा बंद होने का सवाल नहीं उठता। जी सर जी सर। सर इसके अंदर भी एस लॉग दिया गया है तो आप एस लॉग थ्री तक आपको दिया गया है तो आप कलर ग्रेडिंग वगैरह बहुत अच्छे से कर पाएँगे उसके अंदर।
Okay four two two ten bit आपको मिल रहा है ये क्या इसका स्क्रीन है पीछे का ये?
राइट सर स्विवल स्क्रीन है जब आप लो एंगल शॉट्स वगैरह ले रहे हो तो आपको काफ़ी हेल्प हो जाता है बिकॉज़ आप स्क्रीन तो देख नहीं पाएँगे तो एंड उसके अलावा ये माउंट्स दिए हुए तो इधर मॉनिटर लगा सकते हो आप।
ओके हाँ। सो here I और यहाँ पे बटन भी बहुत अच्छे से प्लेस किए हैं। बिल्ड क्वालिटी का जहाँ तक सवाल है काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है।
Right sir
स्मॉल साइज़ के अंदर आप देख पा रहे हो दोस्तों यहाँ पर ग्रिप भी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। एंड जो इसका साइज़ है इट इज़ Very good for film making. तो अब इसके अंदर बात करते हैं because cinema line camera है तो यहाँ पर लेंसेज की क्या चॉइस है, क्या ऑप्शंस मिलते हैं?
Very true. इसमें सोनी में भी आपको काफ़ी सारे लेंसेज मिल जाएंगे। सेम ऑप्शंस जो बाकी सब में थर्ड पार्टी लेंसेज जैसे सिग्मा बात कर रहे हैं, Tamron बात कर रहे हैं, सेवन आर्टिसंस, टी टी आर्टिसंस, सारे लेंसेज मिल जाएंगे।
हाँ।
आ, उसके अलावा उनके खुद के नेटिव लेंसेज भी काफ़ी बढ़िया है। आ, जो जी मास्टर लेंसेज है आप इसमें अप्लाई कर सकते हो।
ओके।
ऑल्दो ऑटो फोकस लेंसेज है बट आप उसको मैनुअल पे भी डेफिनेटली शूट कर सकते हो।
क्या वारंटी के साथ में आ रहा है ये अभी?
Sir all of them are with two years warranty sir.
2 years warranty के साथ।
All cameras are with two years warranty.
Okay, तो एक मेरा सवाल था, जैसे आपने बताया जी मास्टर लेंसेज है, तो इसमें सिनेमा लेंसेज भी हम यूज़ कर सकते हैं एफ एक्स थ्री के अंदर?
जी सर, तो
जो जो I am not talking about G Master या जो नॉर्मल अपने Tamron या सिग्मा के लेंसेज आते हैं, जो सिनेमा लेंस लेंसेज आते हैं, can we use those lenses with this?
हाँ जी। जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल यूज़ कर सकते हो।
तो वो किस में किस किस ब्रांड में अवेलेबल है?
सैमसंग में अवेलेबल है, सिग्मा में अवेलेबल है, टी टी आर्टिसन, सेवन आर्टिसन, ये सारे सिनेमा के अलग सीरीज़ के लेंसेज आते हैं इनके।
हाँ। एंड uh, सभी लेंसेज मैनुअल है या उसमें ऑटो फोकस का ऑप्शन भी है?
नहीं, सिनेमा लेंसेज मैनुअल ही होते हैं सर।
ओके, सो वो हाँ, सिनेमा लेंसेज मैनुअल ही होते हैं, पूरा का चक्कर ही नहीं है।
यस सर। उसमें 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 ऑटो फोकस नहीं चलेगा।
नो एक्चुअली जो सीरियस फिल्म मेकर्स हैं, जो रियल फिल्म मेकिंग है, वो सारी मैनुअल ही होती है, ऑटो तो होता ही नहीं उसके अंदर।
राइट सर। उनको ज़रूरत भी नहीं है। Right right sir, right sir.
ओके ओके, तो दोस्तों ये जो तीन, अच्छा इसका प्राइस आपने कितना बताया?
सर ये जाता है three lakh sixty thousand. This is the current price, pretty expensive but again for serious film maker sir.
Okay, this is pretty expensive. हाँ हाँ, तो ये मतलब उन लोगों के लिए अच्छा है दोस्तों जो बहुत ही सीरियसली अपनी फिल्म मेकिंग को जो है लेते हैं या फुल टाइम करियर जो है वो उनका फिल्म मेकिंग में ही है। तो इसमें आप किस किस तरह का काम कर सकते हैं?
सर हाँ जी
ए, एक सवाल क्या होता है, बहुत सारों को मैं बताता हूँ, एक कई बार कमेंट्स करते हैं क्या सर हम इसमें शॉर्ट फिल्म, फीचर फिल्म बना सकते हैं?
हाँ
तो आई थिंक इसके अंदर उस तरह के कोडेक्स हैं, आप अच्छे ही शूट कर सकते हो, छोटी मोटी फिल्म
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो इसके अंदर एक फीचर फिल्म बन सकती है प्रॉपर, वेडिंग फिल्म भी बना सकते हो आप अगर आपका एक काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन हाउस है, आपको क्वालिटी सेंट्रिक हो आप, तो आप डेफिनेटली इसको कंसिडर कर सकते हैं।
बन सकती है। हाँ हाँ, छोटे छोटी मोटी एड फिल्म्स हैं थर्टी सेकंड सिक्सटी सेकंड्स की, वो आराम से आप म्यूजिक एल्बम्स हैं वो सब शूट कर सकते हैं इस पर।
Yes yes absolutely right sir. इसके अलावा इसको एज अ बी और सी कैमरा भी यूज़ कर सकते हो।
ओके,
मतलब अगर टाइट स्पेसेस है जहाँ आप बड़े बड़े कैमरास नहीं ले जा सकते हो, तो ये सारे आइडियल कैमरास होते हैं वो बी रोल्स के लिए या शूट करने के लिए, तो आप वो सिचुएशन में भी ये सब यूज़ कर सकते हो।
हाँ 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 हाँ, कई बार हाँ, कई फिल्म मेकर्स हैं जो स्ट्रीट पे शूट कर रहे हैं या पब्लिक प्लेसेस पे जहाँ पर you can not take big cameras, हाँ बिग लेंसेज।
Right right big big cameras, तो ये सब आइडियल हो जाते हैं उधर के लिए।
ओके, तो ये दोस्तों आज हर्षित ने बताया टॉप थ्री कैमरास। अब यहाँ पर आज की वीडियो में हमने वो नीचे वाले कैमरास, वो नीचे की कैटेगरी को नहीं लिए हैं और बात की है उन सभी फोटोग्राफर्स या वीडियोग्राफर्स को टारगेट करके जो एक क्वालिटी फिल्म मेकिंग या क्वालिटी वीडियोस शूट करना चाह रहे हैं। तो ये तीन ऑप्शंस बहुत ही अच्छे हैं 2023 के अंदर। अब एक चीज़ हर्षित मुझे और आप बताइए कि इन तीन कैमरा में से आप कौन सा कैमरा सजेस्ट करना चाहोगे ज़्यादातर लोगों को? क्योंकि क्योंकि ये तो एक हाई एंड पे चला गया है ना, ये तो उन लोगों के लिए जो ये कैटेगरी बहुत क्लियर है कि एक तो एक्सपेंसिव भी है और फिर ये बिल्कुल सीरियस फिल्म मेकर्स के लिए ही है।
सर देखिए, राइट राइट
अब इन दोनों में से आप कौन सा सजेस्ट करना चाहोगे कि यार बेटर कौन सा रहेगा?
सर देखिए, सजेस्ट करने के लिए तो आ, There is no specific model, आपके बजट के ऊपर है, 2000 का फ़र्क है। फीचर्स वाइज अगर बात करूँ तो four K one twenty again, four K sixty again, तो 2000 का डिफरेंस है।
हाँ, प्राइस में कितना 2000 का डिफरेंस है बस।
तो अगर 2000 आपको if if that is
सो, मेरे हिसाब से अगर हम फ़िल्म मेकिंग की बात करें तो I think Fujifilm is better option.
जी better option, better pick for everyone.
ठीक है, अब हाँ, क्योंकि हालांकि ये फुल फ्रेम नहीं है but film making में कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि अभी रेड कैमरा, एरी कैमरा सारे सब हाँ सुपर सुपर थर्टी फाइव ही हैं, फुल फ्रेम नहीं होते हैं।
Right sir, फ़र्क नहीं पड़ता सेंसर साइज का। Super thirty five, right sir, right sir,
प्लस यहाँ पर आपको डी सी आई में you can shoot and four K one twenty आपको विदाउट क्रॉप मिल रहा है इसके अंदर।
right, absolutely right sir.
Okay, and this camera is good for like जो हाइब्रिड कैटेगरी में आते हैं, मतलब photography भी कर रहे हैं, हाँ वीडियो भी लेना है, हाँ वेडिंग हो गया सारा।
Hybrid category आते हैं जिनको हाँ फोटो भी लेना है, वीडियो भी लेना है, कैंडिड हो गया थोड़ा बहुत, तो they can go for this sir.
Okay okay, तो दोस्तों ये एक छोटा सा वीडियो था। आज मैं हर्षित के पास आया था कुछ अपने काम से और मैंने सोचा है आया हूँ तो एक वीडियो आप लोगों के लिए बना लूँ। आप लोगों का क्या ख्याल है इन कैमरास के बारे में, कौन से फीचर्स आपको अच्छे लगे या कोई फीचर्स अगर आप भूल गए हो तो वो आप कमेंट करके आप नीचे ज़रूर बताइएगा। एक चलते चलते सवाल और पूछ लेते हैं, इसमें या ऑडियो का क्या रहता है, मतलब आपको जो, क्योंकि वीडियो के अंदर audio is again very important like, तो उसका क्या सोल्यूशन है ऑडियो के लिए?
Ji sir, right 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 right. So ये दोनों कैमराज में हमें ईपी का आउटपुट दिया गया है एंड इसमें जैसे मैंने बताया दो एक्सएलआर और एक ईपी दिया हुआ है जो हम साइमल्टेनियसली मिक्स कर सकते हैं।
ओके ओके ओके,
तो ये तो आउट ऑफ द लीग है, इसके अंदर मिक्सर वगैरह कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है, तीन इनपुट दिए गए वर्सेस इसमें तो एक एक इनपुट दिया गया है।
हाँ,
तो आप एक यहाँ पे अगर देखेंगे हम तो एक यहाँ पे माइक का इनपुट है, तो आप कोई भी वायरलेस वायर्ड माइक लगा के आप इसको रिकॉर्डिंग कर सकते हैं।
ओके ओके,
जी sir,
रिकॉर्डिंग कर सकते हैं पूरा। ठीक है Harshit, thank you so much, thanks for your time. और दोस्तों आपको इसमें से कौन सा कैमरा अच्छा लगा, कौन सा इन तीनों में से आपका ड्रीम कैमरा है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि आज वीडियो देखा हो आज ही आप कल कैमरा खरीद लेंगे।
no problem
बहुत सारे लोग एक साल डेढ़ साल के बाद भी कैमरा लेते हैं। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हर्षित आपके साथ बहुत दिनों के बाद बोला, बहुत अच्छा लगा।
sir. अरे thank you so much sir, pleasure mine.
और दोस्तों आपके कमेंट्स का रहेगा मुझे इंतजार। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलता है फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.